हेलो स्ट्रेंट्स माइसेल्फ डॉक्टर नरायन सर और हम लोग अपनी सरल बालोजी जो सीरीज है उसी सीरीज के अगले एकिसोड में लास्ट वीडियो तक हम लोग ने पढ़ लिया हुमन रिस्पाइटर सिस्टम यानि और गन पढ़ लिया एक्स्टर्नर नॉस्ट्र से अंवलाई पढ़ लिया लंग्स के बारे में पढ़ लिया और लंग्स के सैच्वेशन थोरे से चैम्बर में पढ़ लिया अब हम फिजोलोजी के मेकेनिसम पे आ रहे हैं जहां पे हम बात करेंगी स्टेप्स ऑफ रस्पाइशन क्योंकि आपके परेग्राफ में लिख दिया गया है ब्रीधिंग इस कोमनली नोन एजन रस्पाइशन और यही ब्रह्म तूर ना चाहता हूं वह इंट्रोड़क्री लाइन तो सही है शुरवात में समझाने के लिए हम कह सकते हैं बट रियली इस नौट दप करेक्ट लाइन रस्पारेशन कहें तो रस्पारेशन को पाँच स्टेप में बाच सकते हैं कैसे पहला स्टेप कहलाता है पल्मोनरी वेंटिलेशन मतलब एक्मोस्फेर की जो हवा है उस हवा को हम अपने फेपड़े के अंदर भड़ें या फेपड़े की जो हवा है उसे हम एक्मोस्फेर में रिलीज करे that is pulmonary ventilation जब atmosphere के हवा को फेफडे में भरते हैं तो उसे inspiration या inhalation करते हैं और जब फेफडे के हवा को हम बाहर निकालते हैं तो उसे हम expiration या exhalation करते हैं यह पहला step है यही breathing था यानि breathing is not commonly known as a respiration breathing is one step of the respiration respiration के पाँच step हैं उसमें पहला step breathing है second step जब हवा आपके alvely में भर गई उस हवा में से oxygen diffuse हो के blood में जाएगी और blood की CO2 diffuse हो के lungs alvely में आएगी that is gases exchange कहाँ? alvely में यानि दूसरा step हुआ gases exchange in the alvely किसके बीच में? फेफड़े की जो हवा है उसमें और वहां के जो blood के परीद हैं उसके बीच है third step तीसरा step है जो oxygen आपमें blood में diffuse करके पहुचाया वो tissues तक कैसे पहुचेगी? तो via blood the term is transport of gases तीसरा step है respiration का gases का transport कौन सी दो gases का? oxygen और CO2 का लेकिन जब हम oxygen की ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो समझा जाएगा अपने आप बिना कहे from the alboli to the tissues लेकिन जब हम CO2 के ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो automatically समझा जाएगा tissues to alboli क्योंकि CO2 तो tissues में ही produce होती है fourth step जब यह oxygen को लेकर आप अपने tissues तक में उसते हो यह CO2 को tissues में produce करते हो again need of gases exchange तो gases exchange तो दो जगया होना है एक alboli में होना है is the primary site of the gases exchange और दूसरा tissues में होना है और पांचमा और अंते विस्टर जो tissue cells में oxygen पहुंचती है वहाँ पर उस oxygen को utilize करते है किस लिए combustion of food जो आपने खाना पहुंचाया हमारी tissue cells में उन्हें catabolize करेंगे combustion करेंगे ताकि उससे उर्जा प्राप्त कर सकेंगे and yes this is no other cellular respiration तो पांच step हुआ पहला step breathing दूसरा alboli में gases exchange तीसरा transport of gases और चौथा again gases exchange but in the tissues और पांचमा है that is utilization of oxygen in the tissue cells तो ये पांच step हैं हमारे respiration अब अगली वीडियो से हम एक एक step को आगे clear करते जाएंगे और physiology पढ़ पाएंगे हम हर वीडियो में आपसे एक बड़ी गुजारिश करते हैं ये ख़तू ये लाहर झाओ पाएंगे would लुजा मूझे लगे करते हैं अपसे हम एकट वड़ाएंगे meter को तर हम करते हैं